एंड उसके आइसोमेरिज्म, फिर method of preparation of alcohol and उसके chemical and physical properties of alcohols के बारे में। तो आज के इस वीडियो में हम अल्कोहल्स के क्वालिटेटिव टेस्ट के बारे में डिस्कस करेंगे, तो जिसमें हम डिटेक्ट करेंगे कि ये प्राइमरी या फिर सेकेंडरी या फिर टर्शियरी अल्कोहल है। तो उसमें कुछ टेस्ट है जैसे oxidation test, action of hot reduced copper जिसे कैटालाइटिक डिहाइड्रोजनेशन भी कहा जाता है। नेक्स्ट है Victor Meyer's test and Lucas test. तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम देख लेते हैं कि ऑक्सीडेशन टेस्ट। तो इस तरह जो ऑक्सीडेशन टेस्ट होती है तो उसमें डिटेक्ट किया जाता है कि ये जो अल्कोहल्स है वो प्राइमरी है या फिर सेकेंडरी या फिर टर्शियरी है। तो हम लेंगे थ्री अल्कोहल्स, थ्री टाइप के जो है प्राइमरी, सेकेंडरी एंड टर्शियरी। तो जो प्राइमरी अल्कोहल्स है उससे अगर हम ऑक्सी जो है ऑक्सीडेशन रिएक्शन करते हैं तो बनता है अल्डिहाइड। सेकेंडरी को अगर हम ऑक्सीडेशन करते हैं तो बनता है कीटोन एंड टर्शियरी को बन, जब हम ऑक्सीडेशन करता है वो भी कीटोन फॉर्मेशन होती है। तो उसी तरह वही जो प्राइमरी अल्कोहल्स की जिससे अल्डिहाइड फॉर्मेशन होती है उसी अल्डिहाइड को जब हम ऑक्सीडेशन करते हैं तो बनता है आर सी ओ ओ एच, यानी इसमें कार्बोक्सिलिक एसिड फॉर्मेशन हो जाती है, यानी एसिड्स फॉर्मेशन हो जाती है और इसमें सेम नंबर ऑफ कार्बन्स रहती है जैसे कि अल्कोहल्स में थे। तो अल्कोहल्स में एक आर थे, इसमें भी एक आर है, आर यानी अल्काइल ग्रुप्स, और यहाँ पर एक सी और यहाँ पर भी एक सी है, यानी जो एसिड फॉर्मेशन हुआ है प्राइमरी अल्कोहल से ऑक्सीडेशन के जरिए जो एसिड्स फॉर्मेशन हुआ है तो उसी में भी सेम तरह सेम तरह के कार्बो जो कार्बन एटम्स है वो ओरिजिनल कार्बन एटम्स ही रहता है। जब हम देखेंगे सेकेंडरी अल्कोहल्स तो सेकेंडरी अल्कोहल्स से फर्स्ट बनता है कीटोन्स। नेक्स्ट कीटोन्स अगर हम oxidation strong oxidising agents react करते हैं तब बनता है इसमें एसिड्स और कार्बन डाइऑक्साइड एंड वाटर। तो इसमें जो एसिड्स फॉर्मेशन हुआ है, acids containing lesser number of carbon atom as original alcohol, तो इसमें जो है कार्बन जो है वो लेस हो जाता है। जैसे कि यहाँ पर आर है तो यहाँ पर आर टू थे यानी दो अल्काइल ग्रुप्स थे, लेकिन यहाँ पर एक वन अल्काइल ग्रुप्स हो गया है यानी आर वन। तो इसमें जो है जो कार्बन एटम्स है वो उसके जो पहले जो स्टेट में थे उससे कम हो गया है। नेक्स्ट टर्शियरी अल्कोहल, तो टर्शियरी अल्कोहल जो ऑक्सीडेशन के जरिए बनता है कीटोन। सब कीटोन में जब हम नेक्स्ट उसे ऑक्सीडाइजिंग एजेंट करते हैं स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट्स, तो इसमें भी एक एसिड फॉर्मेशन होती है। एसिड और ketone both containing lesser number of carbon atoms than original alcohol. तो ओरिजिनल अल्कोहल से जब एसिड फॉर्मेशन हो जाती है फिर कीटोन, तो इसमें less number of carbon atoms होती है।
नेक्स्ट है action of hot reduced copper, तो जिससे कैटालाइट कैटालाइटिक डिहाइड्रोजनेशन भी कहा जाता है। When vapor of alcohols are passed over reduced copper at 573, जब रेड्यूस जो वेपर कॉपर है तो वेपर कॉपर जब सॉरी वेपर जब अल्कोहल्स है, अगर हम उसे कॉपर से रिएक्ट करते हैं in the presence of 573 kelvin तो बनता है अल्डिहाइड। नेक्स्ट जब हम प्राइमरी अल्कोहल को रिएक्ट करते हैं तब बनता है कीटोन, टर्शियरी को जब रिएक्ट करता है तब बनता है अल्कीन। नेक्स्ट है लुकास टेस्ट। तो लुकास टेस्ट में जो अननोन अल्कोहल्स है वो prime tertiary primary tertiary secondary primary, तो उस उसे जब हम एच से रिएक्ट करते हैं concentrate H in the presence of zinc chloride, तब जो है एक टर्बिडिटी फॉर्मेशन होती है। जब जब हम प्राइमरी टर्शरी अल्कोहल को रिएक्ट करते हैं in the presence of H and zinc chloride, तब जो है एक टर्बिडिटी अपीयर्स, जो इमीडिएटली अगर टर्बिडिटी अपीयर्स हो जाती है तो वो टर्शरी होता है। अगर उसी सेम रिएक्शन करेंगे, अगर फाइव मिनट्स बाद अगर टर्बिडिटी प्रोड्यूस होती है तो वो सेकेंडरी अल्कोहल से। उसी तरह अगर प्राइमरी यानी इमिड आफ्टर हीटिंग अगर वो टर्बिडिटी प्रोड्यूस करता है तो वो है प्राइमरी अल्कोहल्स। तो ये जो है ये zinc and chloride one is to one molar ratio में होना चाहिए। जो जो हम जिंक क्लोराइड को यूज़ करते हैं वो one is to one ratio में होना चाहिए। तो प्राइमरी अल्कोहल्स में हीटिंग के बाद टर्बिडिटी अपीयर्स होती है यानी दिखाई देती है, फिर सेकेंडरी में आफ्टर फाइव मिनट्स बाद, और जो टर्शरी है वो इमीडिएटली टर्बिडिटी हो जाती है। नेक्स्ट जो है लास्ट वन टेस्ट के वो है विक्टर मेयर्स टेस्ट। तो विक्टर मेयर टेस्ट में जो है इसके तीन स्टेज होती है। तो पहला स्टेज जो है the alcohol is first treated with phosphorus and iodide to convert into the corresponding iodide. तो यहाँ पर जो है प्राइमरी अल्कोहल से उसे पहले फास्फोरस आयोडाइड से रिएक्ट करती है, रिएक्ट करने से आयोडाइड फॉर्मेशन हो जाती है। तो उसी तरह primary and secondary and tertiary सभी में जो है पोटेशियम आयोडाइड रिएक्ट करती है, तो जिससे आयोडाइड फॉर्मेशन होती है। तो वही आयोडाइड फॉर्मेशन जब हम सिल्वर नाइट्रेट से रिएक्ट करते हैं तो नाइट्रोपैराफिन फॉर्मेशन हो जाती है, नाइट्रोपैराफिन। तो नाइट्रोपैराफिन से वही नाइट्रोपैराफिन जब हम नाइट्रस एसिड से यानी N A N A N A two plus H C L N A N A two plus H C L से रिएक्ट करते हैं तब जो है अलग अलग प्रोडक्ट को फॉर्मेशन करते हैं। तो प्राइमरी अल्कोहल्स में वो नो एक्शन यानी कोई भी एक्शन नहीं होता है, लेकिन nitrolic acids gives red color with the potassium hydroxide due to the formation of potassium salt. यानी जो प्राइमरी अल्कोहल्स में वो नाइट्रोलिक एसिड जो फॉर्मेशन हो जाती है यहाँ पर, तो वो रेड कलर को फॉर्मेशन करता है जब हम उसमें पोटेशियम हाइड्रोक्साइड को रिएक्ट करते हैं, क्योंकि इसमें पोटेशियम सॉल्ट्स होती है। नेक्स्ट जो है pseudo nitro pseudo सूडोनाइट्रॉल। तो ये जो है ब्लू कलर्स को अपीयर करती है in the presence of potassium hydroxide. और जो लास्ट वन जो टर्शियरी अल्कोहल्स है वो जो है colourless solution colourless solution with potassium hydroxide. तो इसमें पोटेशियम हाइड्रोक्साइड को जब हम ऐड करते हैं तो तब कोई भी कलरलेस जो कोई भी जो कलर या फिर चाहे वो रेड हो या फिर ब्लू हो, कोई भी कलर का फॉर्मेशन नहीं करती है, तो ये टर्शियरी अल्कोहल्स में होती है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि आज की इस वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, चैनल पर नहीं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब भी करें, अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर करें। अगर आप हमारी वेबसाइट पर विजिट करना चाहते हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन पर दिए हुए लिंक फार्मेसी ज्ञान डॉट कॉम से आप विजिट कर सकते हैं, क्योंकि उसमें बहुत सारे नोट्स अवेलेबल है।